हाय एवरीवन, बात कर लेते हैं Polynesia की। इससे पहले हम जो है माइक्रोनेशिया कवर कर चुके हैं, लिंक इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, अगर आप चाहें तो आप उसे देख सकते हैं। Polynesia क्या है हम इसके बारे में जानेंगे, इसकी एग्जैक्ट लोकेशन जानेंगे, इसमें कोई मेन आइलैंड्स हैं वो भी जानेंगे, कौन-कौन सी कंट्रीज़ आती हैं, कितनी कंट्रीज़ आती हैं वो सब जानेंगे, नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट में क्या-क्या है वो भी जानेंगे। शुरू करते हैं Polynesia. Polynesia जो है ओशनिया का सब रीजन है। जैसे माइक्रोनेशिया ओशनिया का सब रीजन था, ऐसे ही Polynesia भी जो है ओशनिया का सब रीजन है। ये Polynesia क्या है, ये एक्चुअल में जो है पैसिफिक ओशन में कुछ आइलैंड्स हैं, इनको जो है आप मिला के Polynesia कह देते हैं। ठीक, लोकेशन क्या है इसकी? इसकी लोकेशन पैसिफिक ओशन में है। अगर आप, अ, डायरेक्शन वाइज देखें तो लोके-, एग्जैक्टली जो है ये सेंट्रल और सदर्न पैसिफिक ओशन में है, प्रशांत महासागर में है ये। और मतलब मध्य प्रदा-, प्रशांत महासागर और दक्षिणी प्रशांत महासागर में है ये, इसका फैलाव इसके आइलैंड्स का, इसीलिए इसे जो है साउथ सी आइलैंड्स भी बोला जाता है। ठीक, अगर हम इसकी लोकेशन के बारे में बात करें, नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट के इसके आसपास है क्या-क्या, तो जान लीजिए इसके नॉर्थ में जो है हवाई है। अगर आप बुक्स में देखेंगे तो आपको बुक्स में दिखेगा कि Hawaii is at the northern vertex of this triangle. Polynesia एक ट्रायंगल की शेप में जो है आइलैंड्स जो है कई कई, अ, छोटे छोटे आइलैंड्स हैं, ये ट्रायंगल की शेप में है। ऑलमोस्ट ट्रायंगल नहीं है, लेकिन हम इसे जो है ट्रायंगल की शेप कह सकते हैं। जब आप मैप में देखेंगे तो आपको दिखेगा, पोर्शन आपको हाईलाइटेड भी दिखेगा वो। तो जो ट्रायंगल होता है उसका नॉर्दर्न कोना जो है, नॉर्थ वाला एक कोना पकड़ लीजिए, उसे नॉर्थ की तरफ अगर आप करेंगे तो वहाँ पे जो है हवाई आइलैंड है, हवाई, अ, हवाई है। और हवाई जो है किसके अंडर में है, वो यूनाइटेड स्टेट्स के अंडर में है। इसके वेस्ट में देखिए तो इसके वेस्ट में जो है न्यूजीलैंड है। इसके अलावा जो है इसके वेस्ट में जो है माइक्रोनेशिया है, मेलानेशिया है और ऑस्ट्रेलिया है। तो इसके वेस्ट में चार चीज़ें हो गई, न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया, मेलानेशिया और माइक्रोनेशिया। ठीक, अगर हम इसके ईस्ट में देखें तो इसके ईस्ट में जो है ईस्टर आइलैंड है। ईस्ट से ईस्टर आइलैंड याद रह जाएगा। ईस्टर आइलैंड जो है किसके कंट्रोल में है, ये चिली कंट्री के कंट्रोल में आता है ये। ठीक है, ये यहाँ पे जो है अपनी, अ, टेरिटरी, अ, जो है क्लेम करते हैं और, अम, उसी में मानी गई है ये। इसके अलावा जो है इसमें कुछ ऐसे आइलैंड्स हैं जो, अ, इस तरीके से पूछे जा सकते हैं कि कौन सी कंट्री के कंट्रोल में है, या ये, उम, इस तरीके से आपको ये क्वेश्चन जो है फ्रेम हो सकते हैं, इसीलिए मैंने आपको ये बता दिया है। अच्छा, इसमें एक जो है कुक आइलैंड, जैसे ईस्टर आइलैंड जो है चिली के कंट्रोल में है, इस, ऐसी, इसी तरीके से कुक आइलैंड है। कुक आइलैंड जो है वो न्यूजीलैंड के कंट्रोल में है। ठीक, इसमें जो है एक नॉरफॉक आइलैंड है, नॉरफॉक आइलैंड जो है वो ऑस्ट्रेलिया के कंट्रोल में है। ठीक, इसके अलावा जो है इसमें एक फ्रेंच Polynesia नाम का एक वर्ड आपको दिखाई देगा। फ्रेंच Polynesia जो है फ्रांस के कंट्रोल में है। ठीक है, ये तो अंडरस्टूड है। French Polynesia is actually the overseas collectivity of France. ठीक, ये जो है एक आर्किपेलागो है और इसमें जो है दो आइलैंड्स मेन है, एक तो विंडवर्ड आइलैंड और एक लीवर्ड आइलैंड। जो विंडवर्ड आइलैंड, इसे मतलब दो पार्ट्स में हम इसे कैटेगराइज कर सकते हैं, विंडवर्ड आइलैंड और लीवर्ड आइलैंड। इसके अलावा जो है इसकी लार्जेस्ट कंट्री कौन सी है? इसकी लार्जेस्ट कंट्री न्यूजीलैंड है, ठीक है। इसके अलावा जो है माइक्रोनेशिया और Polynesia में अगर आप डिफरेंस देखना चाहें तो माइक्रोनेशिया में चार
चार आइलैंड्स हैं और Polynesia में सिक्स कंट्रीज़ हैं। ठीक है, I hope ये आपको हेल्प करेगा। Thank you.